तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज मैं अपने पोर्टफोलियो के स्टॉक्स आपको दिखाने वाला हूँ कि आप इसमें देख सकते हैं कि कौन सा स्टॉक कितना जो है कि लॉस में है और कितना प्रॉफिट में है। ये स्टॉक्स होल्डिंग जो है कि मात्र छः से सात महीने का है, क्योंकि हमने upstox में जो है कि अपना Account open कराया है और इसी में अपना investment करते हैं। जिन भाइयों के पास upstox का अकाउंट नहीं, वो डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाकर के अपना Account open कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ से जो है कि रेफ़र करके बारह बारह सौ रुपये तक का रेफ़र एंड अर्न करके पैसा कमाया था और उसमें से ज़्यादातर पैसे जो है कि investment किया है। तो क्योंकि upstox में बरोबर जो है कि ऑफ़र आते रहते हैं और अच्छे अच्छे ऑफ़र आते हैं जहां से आप रेफ़र एंड अर्न करके भी पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों मैं चलिए मैं अपने जो कि पोर्टफोलियो का टूर आपको करके दिखाता हूं। दोस्तों पिछले दो दो से तीन महीनों में काफ़ी उतार चढ़ाव मार्केट में देखने को मिला है। दोस्तों हमारे पोर्टफोलियो में कुल मिलाकर सत्रह स्टॉक्स हैं और इसमें हमारा पहला स्टॉक्स जो है कि ईजी माई ट्रिप है, जो कि बहुत ही अच्छा फंडामेंटल कंपनी है। हमने इसमें जो कि दस क्वान्टिटी बाय किया है। आप यहाँ देख सकते हैं कि मुझे पंचानवे पर रुपये का जो कि लॉस दिखाई दे रहा है। कोई बात नहीं, हमने दूसरा हमारा स्टॉक्स exide बैटरीज है, जिसमें हमें बावन रुपये का लॉस दिखाई दे रहा है, सात क्वांटिटी हमने बाय किया है। एफ सी एल जो कि फाइनोटेक केमिकल लिमिटेड है, जो कि बहुत ही अच्छा स्टॉक्स है, इसको हमने एक हफ्ते पहले बाय किया था और मुझे आठ सौ आठ सौ बीस रुपये का जो है कि प्रॉफिट हुआ है इस कम इस स्टॉक्स में। केमिकल स्टॉक्स बहुत ही हाईली ग्रोथ पर रहते हैं दोस्तों। इसमें हमने जो कि अठारह क्वांटिटी खरीदा है दो सौ अठारह रुपये पर। तीसरा स्टॉक्स दोस्तों fcs software है, जो कि शुरुआत में ही इसमें हमने इसको बाय किया है, कि इसमें जो है कि हमें लॉस हुआ है इकसठ रुपये का और एक सौ इकहत्तर क्वान्टिटी हमने बाय किया है। तो ये स्टॉक्स काफ़ी जो है कि स्लो चल रहा है, इसमें प्रॉफिट अभी नहीं देखने को मिल रहा, हो सकता है फ्यूचर में मिले। हमारा जो है कि अगला स्टॉक्स जो कि green power है, काफ़ी लंबे चार महीने से हमने इसको होल्ड बनाकर रखा हुआ है, माइनस में चल रहा है दोस्तों। हमने बारह रुपये पर ख़रीदा था इसको, नौ सौ नौ सौ सत्रह क्वान्टिटीज़ की बाय की है हमने। सबसे ज़्यादा होल्डिंग मेरी इसी में है। और हमारा अगला स्टॉक्स आइडिया है, जो कि पचास क्वांटिटी हमने बाय किया है, ये भी दो सौ बानवे रुपये का लॉस इसमें दिखाई दे रहा है। अगला स्टॉक्स हमारा आईटीसी है दोस्तों। आईटीसी जो है कि बहुत ही स्लो चल रहा था, लेकिन इसने मैं एक ही इसका जो है कि स्टॉक बाय किया हूँ दो सौ चौवालीस रुपये पर, मुझे इसीलिए अड़सठ रुपये का प्रॉफिट दिया है। बहुत ही अच्छा और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग ये आईटीसी स्टॉक्स है। इसमें आप investment बना सकते हैं क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा स्टॉक्स है। हमने कुछ दिन पहले एक penny stocks बाय किया है दोस्तों, कीप लर्न करके, जो कि उनचास क्वांटिटी है। इसने मुझे अच्छा ग्रोथ दिया है, इक्यावन रुपये का प्रॉफिट दिया है। उसमें हमने इसे पाँच रुपये तीस पैसे पर बाय किया था। हमारा अगला स्टॉक्स है मीनाक्षी दोस्तों, उन्नीस क्वांटिटी हमने बाय किया, इसने मुझे बाईस रुपये का जो है कि प्रॉफिट दिया है और ये एक रुपये चौंतीस पैसे पर इस, इसको हमने बाय किया था।
अगला स्टॉक्स दोस्तों मेरा pnb gilts है, जो कि पाँच क्वांटिटी है। इसने मुझे सैंतीस रुपये का जो कि प्रॉफिट दिया है। हमने ज़्यादा क्वांटिटीज़ की बाय नहीं की है। अगला स्टॉक्स दोस्तों मेरा जो है कि सॉल्प्रो है, जो कि सत्ताईस रुपये की प्रॉफिट हमें दिया है और तीन सौ चौरानवे की क्वांटिटी है। एक पनी, यह एक penny stocks है दोस्तों। और अगला हमारा स्टॉक्स दोस्तों स्टडी स्टडी इक्विटी है, जो कि हमने इसे 140 क्वांटिटी खरीदी है और इसने मुझे एक हफ्ते पहले इसको भी बाय किया था, जो कि चालीस रुपये का प्रॉफिट दिया है। ये जो penny stocks हम बता रहे हैं दोस्तों, इसमें से तीन चार penny stocks जो कि बहुत ही अच्छे हैं, जो कि इसने एक एक महीने में लोगों के पैसे डबल किए हैं। तो penny stocks जो कि रिस्की होता है, इसमें संभल कर जो कि investment करना चाहिए बहुत ही कम अमाउंट के साथ। हमारा अगला स्टॉक्स दोस्तों सुजलान एनर्जी है, जो कि पैंसठ क्वांटिटी हमने दस रुपये सत्रह पैसे पर बाय किया बाय किया था दो तीन से चार महीने पहले, और इसने मुझे एक सौ साठ रुपये का लॉस दिया है। हमारा अगला स्टॉक्स दोस्तों टाटा स्टील है। हम भी हमने इसको एक हफ्ते पहले बाय किया है आठ क्वांटिटी, जो कि मुझे चालीस पैसे का ही मात्र प्रॉफिट दिया है। इसमें भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा था इस स्टॉक्स में। Tata steel fundamental strong stocks है दोस्तों, इसमें फ्यूचर में देखने को आपको प्रॉफिट मिल सकता है। हमारा अगला स्टॉक्स दोस्तों ट्रीडेंट है, जो कि ग्यारह क्वांटिटी उनतालीस रुपए के आसपास हमने इसको बाय किया था, जो कि हमें पंद्रह रुपये का लॉस दिखाई दे रहा है। ये बहुत ज़्यादा लॉस में था, लेकिन अब ये धीरे धीरे इसके अपने लॉस को रिकवर कर रहा है दोस्तों। हमारा अगला स्टॉक्स वीके जिन इंफ्रा है दोस्तों, इसने मुझे पैंतीस रुपये का जो कि प्रॉफिट दिया है। इसकी क्वांटिटी दो सौ सत्तर क्वांटिटी हमने इसको सत्ताईस पैसे पर बाय किया था और इस समय चालीस पैसे पर चल रहा है। हमारा लास्ट और आखिरी स्टॉक्स दोस्तों की yes बैंक का है, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाए नहीं जा सकता, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से जो कि लॉस में चल रहा था और मुझे पैंतीस रुपये का भी प्रॉफिट इसमें देखने को मिल रहा है। मैंने इसकी बारह क्वांटिटी खरीदी है, जो कि तेरह रुपये अट्ठावन पैसे पर ख़रीदा है इसको। हो सकता है इसमें फ्यूचर में देखने को ग्रोथ मिल सकता है, क्योंकि ये स्टॉक्स भी अच्छा माना जा सकता है, क्योंकि ये पेनी है अभी तक, इसके जो कि फंडामेंटल ठीक ठाक ही है। दोस्तों शुरुआत में हमने इसमें बहुत सारे penny stocks बाय किए थे, धीरे धीरे penny stocks को सेल करके अब अच्छे और फंडामेंटल स्टॉक्स हम अपने पोर्टफोलियो में जो कि ऐड कर रहे हैं। तो आपने देखा कि हमारा जो कि किस तरह के स्टॉक्स हम अपने पोर्टफोलियो में शामिल किए हुए हैं। इस तरह से अच्छे और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग जो कि स्टॉक्स आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए ताकि आपको लॉस ना हो सके। Penny stocks रिस्की होता है दोस्तों, उसमें ज़्यादा investment ना करें। तो यह वीडियो कैसा लगा हमें अपने कमेंट के द्वारा अवश्य बताइएगा दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए दोस्तों। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।